jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। Jharkhand में कोरोना का कहर जारी, नौ मरीज की मौत से मचा हाहाकार। Jharkhand में कोरोना के 2015 नए केस मिले हैं, जो Ranchi से चार सौ सतासी, पूर्वी सिंहभूम चार सौ छियासठ, बोकारो एक सौ सोलह, हजारीबाग सत्रह, धनबाद से तिरपन, रामगढ़ अठारह, पश्चिमी सिंहभूम संतावन, कोडरमा चौदह, पलामू इकतीस, देवघर पचास, गुमला पच्चीस, गिरिडीह दो, खूंटी तिरसठ, सिमडेगा तिहत्तर, लातेहार बहत्तर, सरायकेला खरसावां उन्नीस, गढ़वा ग्यारह, लोहरदगा तेईस, चतरा बानवे, गोड्डा एक सौ छियालीस, dumka सतासी, जामताड़ा तीन, साहेबगंज छियासठ और पाकुड़ से चौबीस मरीज मिले हैं। बता दें Jharkhand में अड़तीस सौ चौदह मरीज स्वस्थ भी हुए हैं, वहीं नौ मरीज की मौत हुई है। Jharkhand में कुल एक्टिव केस की संख्या तेईस हज़ार सात सौ तिहत्तर है। Jharkhand के जिलों में एक्टिव केस इस प्रकार हैं: Ranchi दस हज़ार पाँच सौ निन्यानवे, पूर्वी सिंहभूम चौवालीस सौ चौरासी, बोकारो पाँच सौ सतहत्तर, हजारीबाग चौदह सौ इक्यासी, धनबाद चार सौ पचहत्तर, रामगढ़ चार सौ उनासी, पश्चिमी सिंहभूम तीन सौ तैंतालीस, कोडरमा तीन सौ उनचालीस, पलामू सात सौ बावन, देवघर चार सौ तिहत्तर, गुमला दो सौ इक्यानवे, गिरिडीह सौ, खूंटी तीन सौ संतानवे, सिमडेगा दो सौ चौंतीस, लातेहार दो सौ इक्कीस, सरायकेला खरसावां चार सौ चौरानवे, गढ़वा दो सौ पाँच, लोहरदगा दो सौ छियालीस, चतरा छः सौ बत्तीस, गोड्डा चार सौ छियानवे, dumka चार सौ इकतीस, जामताड़ा इकहत्तर, साहिबगंज एक सौ निन्यानवे, पाकुड़ एक सौ इक्कीस मरीज एक्टिव हैं। Jharkhand में कल से बारिश। Jharkhand में एक बार फिर मौसम बदलने वाला है। बता दें आने वाले दिनों में बारिश की वजह से लोगों को अलाव का सहारा लेना पड़ेगा। बता दें मौसम विभाग ने अनुमान जताया है कि 25 जनवरी से प्रदेश के अलग अलग भाग में बारिश हो सकती है। इसमें गढ़वा से लेकर साहिबगंज तक और बिहार से सटे हुए इलाके शामिल हैं। बता दें मौसम विभाग के अनुसार 23 जनवरी को राज्य के कई स्थान पर बारिश होगी। इस दौरान गढ़वा, डाल्टनगंज, लातेहार, लोहरदगा, चतरा, कोडरमा, Ranchi, खूंटी, रामगढ़, बोकारो, गुमला और हजारीबाग में ओलावृष्टि या येलो अलर्ट जारी किया गया है। वहीं 24 और 25 जनवरी को उत्तर पूर्वी और दक्षिण पूर्वी और मध्य भाग में हल्की बारिश होगी। वैक्सीन नहीं लेने वाले परीक्षा नहीं दे पाएंगे, 31 जनवरी तक लेना अनिवार्य। शहर के निजी स्कूलों ने नोटिस जारी कर बच्चों को चेतावनी दी है कि उन्होंने अगर वैक्सीन नहीं ली तो उन्हें ऑफलाइन क्लास में शामिल नहीं किया जाएगा और परीक्षा में भी नहीं बैठने दिया जाएगा। बता दें यह आदेश जिला प्रशासन की ओर से आदेश जारी करने के बाद किया गया है। इससे छात्रों पर दबाव बढ़ गया है। उन्हें हर हाल में 31 जनवरी तक वैक्सीन ले लेना होगा, अन्यथा उन्हें परीक्षा में बैठने में समस्या परेशानी होगी। बता दें इस नोटिस का विरोध भी शुरू हो गया है। विद्यार्थियों के अभिभावक सीधे तो विरोध नहीं कर पा रहे, लेकिन जमशेदपुर अभिभावक संघ ने विरोध शुरू कर दिया है।
Jharkhand में 4500 पदों पर होगी भर्ती। Jharkhand सरकार द्वारा कर्मचारी चयन आयोग जेएसएससी के माध्यम से तकरीबन 4500 पदों पर भर्तियां की जाएगी, जिसके तहत कई विभागों में भर्तियां की घोषणा की जानी है। बता दें, Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग जेएसएससी द्वारा लगातार एक के बाद एक भर्तियों का विज्ञापन जारी किया जा रहा है। इस कड़ी में अब तक आयोग ने 1305 पदों पर भर्ती घोषित कर दी है। इसी आधार पर आयोग ने वर्ष 2022 के लिए अपना भर्ती परीक्षा कैलेंडर भी जारी कर दिया है, जिसमें तीन भर्ती परीक्षाओं की सूचना निकाली जा चुकी है। वहीं चार और भर्ती परीक्षाओं का नोटिफिकेशन निकाला जाना बाकी है। बता दें कि प्रतियोगी परीक्षाएं फरवरी के पहले हफ्ते से शुरू हो जाएंगी। पीएम मोदी ने सिमडेगा उपायुक्त से की बात। आकांक्षी जिलों में शुमार आदिवासी बहुल Jharkhand के सिमडेगा जिले के लिए 22 जनवरी का दिन काफ़ी महत्वपूर्ण रहा। बता दें, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सिमडेगा उपायुक्त सुशांत गौरव से विकास संबंधी मुद्दों पर ऑनलाइन रिपोर्ट ली, उनसे विकास योजनाओं की जानकारी भी ली। बता दें, डीसी सुशांत गौरव ने बताया कि आकांक्षी जिलों के डेवलपमेंट के आधार पर प्रधानमंत्री देश के चुनिंदा पाँच जिलों के उपायुक्त से बात कर जिले के विकास और चुनौतियों पर चर्चा की। इन चुनिंदा पाँच जिलों में Jharkhand का सिमडेगा जिले को भी शामिल किया गया था। Jharkhand में चालीस हजार लोगों की कटेगी बिजली। Jharkhand बिजली वितरण निगम लिमिटेड ने वसूली अभियान तेज कर दिया है। इस दौरान बड़े बकायेदार का बिजली कनेक्शन काटने की तैयारी की गई है। बता दें, जनवरी में निगम ने Ranchi के सभी छह डिवीजन में बयासी करोड़ रुपए राजस्व वसूली का लक्ष्य रखा है। वहीं विद्युत आपूर्ति क्षेत्र Ranchi के महाप्रबंधक पीके श्रीवास्तव ने पिछले महीने बासठ पॉइंट छः सात करोड़ की राजस्व वसूली को असंतोषजनक बताते हुए इस बार सत्तर टीमों को नए सिरे से राजस्व जुटाने की जिम्मेदारी सौंपी है। जल साजिश केस में केजरीवाल बंधुओं पर होगी प्राथमिकी। Ranchi डीसी छवि रंजन ने जल साजिश केस में केजरीवाल बंधुओं पर प्राथमिकी दर्ज करने का आदेश दिया है। बता दें, केजरीवाल बंधुओं ने Ranchi के हेहल अंचल में स्थित सर्ड से संबंधित सोलह पॉइंट दो दो एकड़ जमीन की रजिस्ट्री अपने नाम मुंबई में कराई थी। डीसी ने मुंबई में निबंधित कराए गए पांचों सेल डीड को रद्द कर दिया है। साथ ही इस मामले में Ranchi के तत्कालीन सब रजिस्ट्रार के खिलाफ जांच कर विभागीय कार्रवाई करने का आदेश दिया गया है। उन्होंने यह आदेश हेहल अंचल की इस जमीन से संबंधित मामले की सुनवाई के बाद दिया। बता दें कि यह जमीन सर्ड से संबंधित है, जो राज्य सरकार की संस्था है। Jharkhand के 60 प्रतिशत शैक्षणिक संस्थान हो सकते हैं बंद, नैक से नहीं ली है मान्यता। Jharkhand में स्थित विश्वविद्यालय, कॉलेज और संस्थान अगर तीन साल के भीतर national assessment and accreditation council NAAC से मान्यता नहीं लेते हैं तो उनको बंद करने की कार्रवाई शुरू की जाएगी। बता दें, केंद्र के निर्देश पर राज्य सरकार ने इस बार कड़ा रुख अपनाया है। पूर्व में नैक से मान्यता नहीं रहने पर राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान रूसा से अनुदान बंद कर दिया जाता था।
बता दें, अब अनुदान के साथ साथ संस्थान को ही बंद कर दिया जाएगा। वहीं जिन संस्थानों की नैक मान्यता अवधि पूरी हो रही है या पूरी हो गई है, उन्हें मान्यता लेने का निर्देश दिया गया है। Jharkhand में चौदह हजार शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया जल्द। राज्य के हाई स्कूल में शिक्षकों के चौदह हजार रिक्त पदों पर नियुक्ति प्रक्रिया जल्द शुरू होगी। बता दें, संशोधन के प्रस्ताव को कार्मिक, वित्त एवं विधि विभाग को भेजा गया था। तीनों विभागों से नियमावली को सहमति मिल गई है। नियमावली स्वीकृति के लिए कैबिनेट की बैठक में रखा जाएगा। अब राज्य के हाई स्कूलों में शिक्षकों के रिक्त पदों पर नियुक्ति प्रक्रिया शुरू की जाएगी। बता दें, राज्य के हाई स्कूलों में शिक्षकों के पच्चीस हजार एक सौ उनहत्तर पद सृजित हैं। वर्तमान में इनमें चौदह हजार पद रिक्त हैं। नियुक्ति के लिए परीक्षा Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग द्वारा ली जाएगी। Jharkhand में 18 प्लस लोगों को पहला डोज देने का आंकड़ा दो करोड़ के पार। राज्य में 18 प्लस को पहले डोज का टीका लगाने का आंकड़ा दो करोड़ पार हो गया है। बता दें, स्वास्थ्य विभाग के आंकड़े के अनुसार राज्य में दो करोड़ इकतालीस लाख इक्कीस हजार तीन सौ बारह का लक्ष्य बनाया गया है, जिसमें दो करोड़ संतावन हजार चार सौ पचपन को पहला डोज का टीका लग चुका है। यह लक्ष्य का तिरासी प्रतिशत है। वहीं दूसरा डोज का टीका एक करोड़ पच्चीस लाख सत्ताईस हजार चार सौ पचपन को लगा है। यह लक्ष्य का बावन फीसदी है। बता दें, Ranchi जिले में सबसे ज़्यादा अठारह लाख पचास हजार नौ सौ दस लोगों को कोरोना का पहला डोज लगा है। वहीं पूर्वी सिंहभूम में पंद्रह लाख निन्यानवे हजार चार सौ इकतालीस को पहले डोज का टीका लगा है। गढ़वा में मनरेगा कूप के लाभुक को बीपीओ ने पीटा। Jharkhand के गढ़वा जिले के गढ़वा थाना क्षेत्र के भदुआ गांव निवासी मनरेगा कूप निर्माण के लाभुक राधेश्याम पाल को कार्यालय में दरवाजा बंद कर पीटने का मामला सामने आया है। बता दें, मारपीट का आरोप मनरेगा के प्रखंड कार्यक्रम पदाधिकारी हासिम अंसारी एवं ऑपरेटर राजू कुमार पर लगाया गया है। मारपीट की इस घटना को लेकर लाभुक श्रीपाल ने गढ़वा थाना में प्राथमिकी दर्ज कराई है। इधर बीजेपी नेता ने इस मामले की निंदा की है। वहीं बीडीओ ने बताया कि इस मामले में अब राशि का भुगतान संभव नहीं है। पीड़ित राधेश्याम पाल ने बताया कि मनरेगा कूप निर्माण की राशि भुगतान करने के लिए उससे रिश्वत की मांग की गई थी। जमशेदपुर के 20 मरीजों में ओमिक्रोन की पुष्टि। कोरोना की तीसरी लहर में जमशेदपुर के 20 लोगों की जांच रिपोर्ट में ओमिक्रोन संक्रमण की पुष्टि हुई है। बता दें, तीन जनवरी को टीएमएच से जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए 180 लोगों का सैंपल भुवनेश्वर भेजा गया था। इसमें 20 में ओमिक्रोन वेरिएंट मिले हैं। बता दें, अन्य लोग डेल्टा सब वेरिएंट से संक्रमित मिले हैं। यह जानकारी शुक्रवार की शाम टेलीकॉन्फ्रेंस में टाटा स्टील मेडिकल सर्विस के सलाहकार डॉक्टर राजन चौधरी ने दी है।
Jharkhand बंद से पहले नक्सलियों ने उड़ाए मोबाइल टावर। एक करोड़ के इनामी नक्सली प्रशांत बोस और उसकी पत्नी शीला मरांडी की गिरफ्तारी के विरोध में नक्सलियों द्वारा बुलाए गए Jharkhand और बिहार बंद 27 जनवरी के पूर्व प्रतिरोध दिवस के दौरान नक्सलियों ने अपनी उपस्थिति दर्ज कराई है। बता दें, भाकपा माओवादी संगठन का प्रतिरोध दिवस शुक्रवार से शुरू हो गया है। Jharkhand के गिरिडीह जिले में नक्सलियों ने दो मोबाइल टावर उड़ाकर अपनी उपस्थिति दर्ज करा दी है। इधर नक्सलियों के द्वारा टावर उड़ाए जाने की घटना के बाद पुलिस अलर्ट है और इलाके में नक्सलियों के खिलाफ सर्च अभियान तेज कर दिया गया है। पेट्रोल सब्सिडी के लिए राशन कार्ड से नहीं कटेगा नाम। पेट्रोल सब्सिडी के मामले में पूरे Jharkhand में तीस हज़ार तीन सौ बहत्तर आवेदन किए गए हैं। इसमें से पंद्रह हज़ार पाँच सौ पचासी आवेदन पर ही स्वीकृति मिली है, जबकि अड़तीस सौ अठारह आवेदन ऐसे हैं जिन्हें रिएक्टिव किया गया है। बता दें, दस्तावेज अधूरा रहने के कारण आवेदन को जिला परिवहन पदाधिकारी द्वारा रद्द कर दिया गया है। इसमें से कई आवेदन ऐसे हैं जिनके पास वाहन संबंधी दस्तावेज भी नहीं थे। वहीं कई आवेदन ऐसे भी थे जिसमें लाभुक के नाम पर वाहन का रजिस्ट्रेशन नहीं था। कुछ ऐसे ही मामले थे जिसमें आवेदन ने रजिस्ट्रेशन के दौरान ड्राइविंग लाइसेंस नंबर को दर्ज नहीं किया था। बता दें, दस हज़ार पाँच सौ आवेदन ऐसे हैं जो अभी लंबित हैं। डीटीओ के स्तर पर आवेदनों का सत्यापन किया जा रहा है। धन्यवाद। ऐसे में हमें आप बताएं कि आपने पेट्रोल सब्सिडी के लिए आवेदन दिया या नहीं, या आपको आवेदन देने में कोई समस्याएं आ रही है, तो हमें आप कमेंट बॉक्स में अपना प्रतिक्रिया अवश्य दें। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। Thank you.